नमस्कार आदरणीय, तो आज वाटर ट्रीटमेंट सेक्टर पर बात करेंगे क्योंकि फ्री टेलीग्राम चैनल, उम्मीद है आशा है कि आप हमारे फ्री टेलीग्राम चैनल से कनेक्ट होंगे, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। वहां पर अपने मार्केट को देखने, सीखने, समझने का जो मेरा तात्कालिक नजरिया है उसे मैं साझा करता रहता हूं। तो वहां पर एक पोल किया था कि किस सेक्टर पर मुझे बात करना चाहिए और उसमें आप लोगों ने मुझे प्रतिसाद दिया कि वाटर ट्रीटमेंट सेक्टर पर बात करना चाहिए। तो आज वाटर ट्रीटमेंट सेक्टर की चार कंपनियों पर बात करेंगे, जिनमें से दो कंपनियों में मुझे स्टेबिलिटी नजर आती है और दो कंपनियों में Adventure नजर आता है। अब Adventure की परिभाषा अगर आप समझ गए हैं तो अच्छी बात है, नहीं समझे तो मार्केट में थोड़ा समय और गुजारिए, मार्केट आपको समझा देगा कि इस मार्केट में Adventure क्या होता है। बहरहाल किसी भी प्रकार का कोई बाय सेल होल्ड का रिकमेंडेशन नहीं है, कोई इंड्यूस करने की, कोई संकेत देने की, कोई हिंट या एडवाइस या टिप देने की का प्रयास इस वीडियो में नहीं है। इन चार कंपनियों में मैं वो पॉइंटर आपको बताऊंगा जिन पॉइंटर के आधार पर बहुत छोटे से टाइम फ्रेम में आप खुद भी जज कर सकेंगे किन दो कंपनियों में स्टेबिलिटी है और किन दो कंपनियों को मैं Adventure की सूची में रख रहा हूं। कोई भी कंपनी मार्केट में खराब या अच्छी नहीं होती है, समय अच्छा और बुरा आ जाता है उन कंपनियों का और फिर वो कंपनियों को उस प्रकार से प्रतिसाद मिलने लगता है। जैसे कि फॉर एन एग्जाम्पल कर हमने एग्रो फर्टिकल, एग्रो जो फर्टिलाइजर सेटअप है उस पर बात करी थी और कल प्रमुखता से जुआरी एग्रो और दो और अन्यत्र कंपनियों के विषय में बात करी, दो अन्यत्र कंपनियां भी थोड़ी स्टेबल थी, लेकिन जुआरी एग्रो ने आज पूरे सेटअप को लीड किया और सात आठ परसेंट का गेन हमको वहां पर आता हुआ दिखा। तो कोशिश यही है कि इसी चश्मे से मैं जिन कंपनियों को देख रहा हूं उनको फंडामेंटल और टेक्निकल पे मिक्स, मिक्स करके अपना अध्ययन आपके साथ साझा कर सकूं। तो इन चार कंपनियों पर बात करेंगे। उसके पहले संक्षिप्त तरीके से ये वाटर ट्रीटमेंट के सेक्टर में अंतर्राष्ट्रीय और राष्ट्रीय स्तर पर क्या अपडेट्स चल रहे हैं उसको जरा समझिए। वन ऑन वन स्टार्ट करें तो सबसे पहले देखिए कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर स्टार्टअप इंक्यूबेटर की प्लानिंग चालू हो गई है। स्टार्टअप इंक्यूबेटर टारगेट कर रहे हैं वाटर सेक्टर में इनोवेशन को, क्योंकि दुनिया की रिक्वायरमेंट है कि ये जो वाटर बहुत तेज गति से वेस्ट किया जा रहा है इसको रिसाइकिल करके हम फिर से प्रयोग में ला जा, ला, ला सकें, जिसमें इजराइल जैसी कंपनियां तो बहुत दशकों से ये प्रैक्टिस जो है वो कर रही हैं और अब इंक्यूबेटर जो है वो वर्ल्ड मैप पर आपको देखने को मिल रहे हैं। इसी प्रकार से एक और, अगर आप ये इंटरनेशनल बहुत सारे, मैं बहुत सारे आर्टिकल दिखा सकता हूं इस प्रकार के जो वाटर ट्रीटमेंट के सेक्टर में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर हो रहे हैं। और अब इंडिया में भी अक्टूबर में एक वाटर वीक कॉन्फ्रेंस हुई थी जिसमें बहुत सारे इनोवेटिव, अ, अप्रोचेस की, इनोवेशन की बात की गई थी, क्योंकि वहां पर प्रमुखता से एक बात को बड़ी स्पष्टता के साथ वहां पर पटल पर रखा गया कि पूरे दुनिया का लगभग लगभग 25% वाटर जो है ग्राउंड वाटर उसको हम एक्सट्रैक्ट करते हैं और वही वेस्टेज हो रहा है। तो भारत के संदर्भों में आवश्यकता बहुत है, क्योंकि भारत की अगर आप ज्योग्राफी को समझेंगे तो हमारे यहाँ बाढ़ भी आती है तो अकाल भी आता है। तो अर्थात कि ये वाटर का अगर सही से उपयोग करना अगर हमको आ गया तो भारत इस सेक्टर में भी दुनिया को लीड कर सकता है। और हमारे पास वाटर रिसोर्सेज की कोई, कोई कमी है नहीं, नदी हो, तालाब हो, पोखर हो, समुद्र हो, सागर हो, तीन तरफ से हम सागर से घिरे हुए हैं। तो ये राष्ट्रीय स्तर पर भी जो वाटर वीक हुआ ये एक इंपॉर्टेंट अपडेट है।
भारत के सरकार क्या कर रही है, तो भारत का सरकार भी बहुत सारे जल को लेकर जल जीवन मिशन हुआ या बहुत सारी इस प्रकार की उनकी परियोजनाएं हैं, जल संचय जन भागीदारी, इस इनिशिएटिव को ला रही है 2025 या 2031 तक इन्होंने अपने अपने कुछ टारगेट भी रखे हैं, जिसमें कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के माध्यम से कुछ फंडिंग की बात की जा रही है, कुछ गवर्नमेंट यहाँ पर अपनी तरफ से फंडिंग देगी। तो बहुत सारे इनिशिएटिव लिए जा रहे हैं। देखो आप यहाँ पर पढ़ोगे भी तो bulk consumer to reuse 50% of their waste water by 2031। तो बहुत सारे इनिशिएटिव हमने समझा कि अंतर्राष्ट्रीय से लेकर राष्ट्रीय स्तर पर हो रहे हैं, हमको समझ में आ रहे हैं। अब जरा उन चार कंपनियों की मैं आपको थोड़ी सी ब्रीफिंग दे देता हूं। चलिए, जो सबसे पहली कंपनी है वो है एनवायरो इंफ्रा इंजीनियर्स। आज स्टॉक अच्छा भाग रहा था, 2009 में कंपनी शुरू हुई, एनवायरो इंफ्रा इंजीनियर्स गवर्नमेंट के लिए वाटर और वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट के प्लांट को बनाती है और इनका फोकस है सस्टेनेबल एनर्जी प्रोजेक्ट्स पर। जैसे सोलर और कंप्रेस बायोगैस होता है, ऐसे सस्टेनेबल एनर्जी के प्रोजेक्ट में वाटर भी आता है। तो इस कंपनी का मथुरा और बरेली में एक हाइब्रिड मॉडल प्रोजेक्ट्स है, मतलब कुछ ऐसे हाइब्रिड मॉडल प्रोजेक्ट्स हैं जो बहुत इंपैक्ट क्रिएट कर रहे हैं। आईपीओ के बाद ये कंपनी ने साढ़े छह सौ करोड़ रुपीस रेस किए हैं, जिसका एक बड़ा हिस्सा वर्किंग कैपिटल और डेट रीपेमेंट के लिए यूज होना है। अब जब इतना बड़ा फंड रेस किया जा रहा है और वो निवेशक जो साढ़े छह सौ करोड़ के आसपास इसमें निवेश कर रहे हैं, तो उनका भी अपना एक माइंडसेट होगा। तो ये कंपनी कैसे रिन्यूएबल एनर्जी को इंटीग्रेट कर रही है, ये देखना काफी दिलचस्प है। आप इनकी एनुअल रिपोर्ट और बाकी सब चीजों को पढ़ेंगे। मैं फिर चारों कंपनियों को एक पटल पर लाकर थोड़ा कंपेयर करने की कोशिश करूंगा, जहां से वो पॉइंट निकलेगा कि इसमें स्टेबिलिटी और एडवेंचर कहां पर है, किस कंपनी में। दूसरी कंपनी आती है मेरी सूची में इऑन एक्सचेंज। अगर वाटर ट्रीटमेंट का अगर नाम लें और इऑन एक्सचेंज का अगर जिक्र ना हो तो फिर आपने वाटर सेगमेंट को अच्छे से अध्ययन किया ही नहीं, यह समझना चाहिए। ये कंपनी पूरा वाटर साइकिल को मैनेज करती है, मतलब प्री ट्रीटमेंट से लेकर सी वाटर, समुद्र के वाटर के डिसलिनेशन तक लेकर सब कुछ ट्रीट करती है। वित्तीय वर्ष 2025 के Q1 में इनका रेवेन्यू 30% बढ़ा और एबिट 26% तक बढ़ गया और मेजर लार्ज ईपीसी जॉब की वजह से कंट्रीब्यूशन आया है। ये अपने केमिकल सेगमेंट के लिए भी जाने जाते हैं, जहां मार्जिन 25% तक इन्होंने पहुंचा दिए हैं, लेकिन कंज्यूमर प्रोडक्ट सेगमेंट अभी लॉस मेकिंग है, फ्यूचर ब्राइट लगता है। तो वाटर सेगमेंट की तरफ की अगर हम देखें तो कंपनी के बहुत सारे रेवेन्यू की स्ट्रीम की बाइफर्केशन में वाटर ट्रीटमेंट को भी आपको इस कंपनी में देखना चाहिए। तीसरी कंपनी की बात कर लें जिस पर हमने अपने यूट्यूब चैनल पर पहले भी बात करी है, बहुत बात करी है, दैट्स अ va tech wabag. अभी va tech wabag को अगर आप देखेंगे तो ये दुनिया के टॉप 3 प्राइवेट प्लेयर ऑपरेटर में से एक हैं। साढ़े छह हजार से ज्यादा प्रोडक्ट्स और 25 देशों में प्रेजेंस के साथ ये मौजूद हैं, ग्लोबल नाम है और इनका नमामि गंगे और सऊदी अरामको के साथ सबसे ज्यादा जो प्रोजेक्ट्स है वो हाईलाइट होते हैं मार्केट में। बहुत एसेट लाइट मॉडल पर काम करते हैं, हम समझेंगे वो रेशो के आधार पर कि कैसे हम इसको एसेट लाइट मॉडल कह रहे हैं। आर एन डी में इन्वेस्टमेंट की वजह, वजह से ये कंपनी लॉन्ग टर्म में फायदा उठाने वाली है, ऐसा मार्केट के बड़े-बड़े जो कमेंट्री करने वाले विशेषज्ञ वो ऐसी टिप्पणी करते हैं, क्योंकि इस कंपनी के ऑर्डर बुक का अगर आप साइज देखेंगे तो 11,400 करोड़ के पास आपको देखने को मिलेगा। बाकी अपना ड्यू डिलिजेंस आप करिए। और चौथी कंपनी मेरी सूची में है ईएमएस। ये दिल्ली बेस्ड कंपनी है जिसका फोकस है ट्रंकी वाटर और वेस्ट वाटर प्रोजेक्ट्स को सॉल्व करना। 1800 करोड़ के ऑर्डर बुक के साथ ये कंपनी नॉर्थ ईस्ट और साउथ इंडिया में अपने ऑपरेशनल एक्सपेंड को कर रही है।
और इन्होंने पेपर और रियल एस्टेट सेक्टर में भी काफी डाइवर्सिफिकेशन की प्लानिंग की है, लेकिन कैश फ्लो इशू थोड़ा सा कंसर्निंग है, थोड़ा सा वहां पर इशू जो वो है। तो इन चारों कंपनियों को अब हम वन बाय वन एक पटल पर लाकर जरा कंपेयर करने की कोशिश करेंगे। लेकिन अगर इंडस्ट्री की बात करें तो डिमांड ड्रिवन है। गवर्नमेंट स्कीम जैसे कि जल जीवन मिशन और अमृत की वजह से ये पूरा का पूरा सेक्टर देखने योग्य है, पढ़ने योग्य है, समझने योग्य है। हाइब्रिड एनुअल एन्युटी मॉडल और रिन्यूएबल एनर्जी इंटीग्रेशन इस सेक्टर के फ्यूचर को और ब्राइट करने के पॉइंटर्स यहां पर ऐड करता है। और सबसे बड़ी बात कि आर एन डी और एसेट लाइट मॉडल इन तमाम कंपनियों में जहां तक जब तक ये वाटर ट्रीटमेंट के सेगमेंट में काम करते हैं तो वहां तक समझ में आता है। चलिए वन बाय वन इन चारों कंपनियों को एक पटल पर लाकर देखने की कोशिश करते हैं कि कौन सी कंपनी सस्टेनेबल थोड़ी सी दिखाई देती है, स्टेबल दिखाई देती है और थोड़ी कौन सी कंपनी एडवेंचर की ओर इशारा कर रही है। चलिए, ये तो मैंने एक पटल पर चारों कंपनियों को one by one peer comparison में लगा लिया है। क्रमानुगत ढंग से वाटेक वबाक सबसे बड़ी कंपनी, उसके बाद इयॉन एक्सचेंज उससे छोटी, उससे छोटी ईएमएस और सबसे आखिरी में एनवायरो इंफ्रा, जिसका अभी कभी मार्केट में आप देखोगे कि इनके जो कैंडल्स है वो अभी आपको दिखना प्रारंभ हुई है। तो मार्केट कैप के लिहाज से सबसे बड़ी कंपनी कौन? वाटेक वबाक। सबसे छोटी कौन? एनवायरो इंफ्रा। बाकी दो इनके बीच की कंपनियां। करंट प्राइस और हाई लो के प्राइस से देखेंगे तो इन कंपनियों में स्ट्रेंथ नजर आएगी, क्योंकि अपने 52 वीक हाई के आसपास चारों की चारों कंपनियां देखने को मिल रही हैं। इससे इस बात की पुष्टि होती है कि वाटर ट्रीटमेंट के सेक्टर में पैसा आ रहा है, फ्लो कायम है। स्टॉक पी की बात करें, दो कंपनियां 44 और 47 का पी मांग रही है, वहीं ये दो कंपनियां 27 और 26 का पी मांगकर थोड़ा सा अंडर वैल्यूड नजर आती है। आरओसी की बात कर लें, आरओसी की बात करने के पहले मेरे Elite Learnings के सदस्य जो है वो बहुत अच्छे से कनेक्ट कर पाएंगे कि हम आरओई की बात करें और रिटर्न ऑन इक्विटी का नंबर अगर आप इन चारों कंपनियों में देखोगे तो आप देखो कि रिटर्न ऑन इक्विटी का नंबर चारों ही कंपनियों में देश के कॉस्ट ऑफ इक्विटी से ज्यादा है। थोड़ी डीप साइकोलॉजी का सब्जेक्ट है, बस आप इतना रिमाइंड कर लीजिए कि कॉस्ट ऑफ इक्विटी हम 15% के पैमाने को एक मानक मानते हैं, तो 15% से ज्यादा का आरओई लगभग लगभग चारों कंपनियों में है। वाटेक वबाग में नंबर थोड़ा सा कम है, जिस कंपनी का आरओई ज्यादा बेहतर समझा जाता है। और फिर इन चारों कंपनियों में देखो कि किस कंपनी का ROC, return on capital employed का नंबर आरओई से ज्यादा है, तो लगभग लगभग चारों कंपनियों में स्थिति नजर आएगी। ज्यादा डिस्टेंस कौन सी कंपनी तय, तय कर रही है, तो वहां पर उसी तरह से मैं उसको, उसमें चूंकि एक्सपांशन की गुंजाइश नजर आती है इसलिए उसको मैं एडवेंचर कहता हूं, और जहां पर थोड़ा सा सेचुरेशन नजर आता है उसको मैं स्टेबिलिटी कहता हूं। तो अब तक के चार पांच पैमानों के आधार पर ही आप समझे होंगे कि वाटेक वबाग, ion exchange market cap में भी लीडर कंपनियां हैं, तो थोड़ी सी स्टेबिलिटी है, लेकिन ईएमएस और एनवायरो इंफ्रा में थोड़ा सा एडवेंचर नजर आ रहा है। अगर फूंक फूंक कर अच्छे से अध्ययन करके टेक्निकल को समझ कर इन दो कंपनियों में कुछ देखने की कोशिश करें तो ज्यादा बड़े गेन यहां पर इन दो स्टॉक में देखने को मिल सकते हैं। कोई बाय सेल होल्ड का रिकमेंडेशन नहीं है, केवल परत दर परत हम नीचे आ रहे हैं। चलिए आगे बात करते हैं। अगर हम इंडस्ट्री पी की, जो चूंकि इन कंपनियों का रेवेन्यू अलग-अलग स्ट्रीम से आता है, दैट्स वाई कि इन चारों कंपनियों का इंडस्ट्री पी एक जैसा नहीं नजर आ रहा है, लेकिन हमने केवल वाटर ट्रीटमेंट के सेगमेंट को इनके रेवेन्यू में देखा है, इसलिए इन चार कंपनियों को हम एक पटल पर यहां पर कंपेयर कर रहे हैं। डेट टू इक्विटी का नंबर चारों ही कंपनियों में लेस देन वन है। दैट्स वाई कि जब हम कमेंट्री कर रहे थे, जब हम इन चारों कंपनियों की ब्रीफिंग कर रहे थे, तो मैंने आपसे कहा कि काफी एसेट लाइट मॉडल नजर आता है, क्योंकि चारों ही कंपनियों पे किसी बहुत हैवी कर्जे के यहां पर संकेतक कम से कम आंकड़ों में देखने को नहीं मिलते।
आगे बढ़ते हैं, नेट ब्लॉक की स्थिति देखें तो नेट ब्लॉक तीनों चारों कंपनियों में ग्रो कर रहा है। इसके लिए आप हिस्टोरिकल डेटा देखना पड़ेगा, इसलिए कंपैरिजन के लिए इस पर हम बात अभी यहां पर नहीं करते हैं। सीएफओ टू नेट प्रॉफिट का रियलाइजेशन अगर हम देखें तो चारों कंपनियों में नंबर ठीक है, संतोषजनक है। दो कंपनियों में नेगेटिविटी है, लेकिन चूंकि अभी कैपेसिटी एक्सपांशन और अभी विस्तारीकृत करने की परियोजनाओं पर काम कर रहे हैं, इसलिए दैट्स वाई की लास्ट की दो कंपनियों में वो एडवेंचर वाली संभावना है और उसकी अपेक्षा है शुरू की दो कंपनियां जो है थोड़ी सी स्टेबिलिटी की ओर इशारा कर रही हैं। इंटरेस्ट कवरेज रेशियो अगर देखें कि अपने इंटरेस्ट जो भी कर्जा वो लेंगे उसके इंटरेस्ट को पे करने के लिए इन चारों कंपनियों में क्या सक्षमता नजर आ रही है, तो चारों कंपनियां सक्षम है। मोर देन फाइव का नंबर अच्छा समझा जाता है, लेकिन अगेन वही बात यहां पर भी अगर इन दो कंपनियों में देखेंगे तो ईएमएस ज्यादा दक्ष नजर आती है और उसके बाद फिर बारी दूसरी कंपनियों का नंबर जो है वो नजर आता है। सीधा नफा रेशो अगर देखेंगे तो अगेन वही बात, देखो इन दो कंपनियों में आठ नौ परसेंट के ग्रोथ ट्रेजेक्टरी के साथ ये दो बड़ी कंपनियां नजर आ रही हैं। वहीं एडवेंचर क्योंकि छोटी कंपनियां हैं, छूने को आसमान बाकी है, तो इन दो कंपनियों में ईएमएस और एनवायरो इंफ्रा में सीधा नफा रेशो हायर साइड पर नजर आते हैं। ईवी बाय एबिटा जो कंपनी की जो जो कैपेसिटी है, जो उसकी दक्षता है, उसका आकलन हमको देता है कि अपने टोटल एबिटा के सामने कंपनी कितने एंटरप्राइज वैल्यू पर खड़ी नजर आती है। तो यहां पर भी अगर आप देखेंगे तो लास्ट की दो छोटी कंपनियां ईएमएस और एनवायरो इंफ्रा ये ज्यादा बेहतर नजर आती हैं, क्योंकि ईवी बाय एबिटा जिनमें कम होगा उसको हम ज्यादा बेहतर जो है वो समझते हैं, और स्टेबल जो कंपनियां उनमें नंबर छब्बीस और अट्ठाईस परसेंट के आसपास नजर आएंगे। तो ये चार कंपनियां हैं। अब चलते हैं इन चारों कंपनियों को जरा टेक्निकल सेटअप पर देखने की। तो वाटर ट्रीटमेंट का यही मेरा चारों का सेटअप है और यही मेरे यहाँ पर जो मेरे पर्सनलाइज जो मेरे इंडिकेटर बनाए जिनको मैं Elite Learnings के सदस्यों के साथ साझा करता हूं, इसमें ion exchange देखो अच्छे से एक स्विंग कप नजर आ रहा है और अच्छे से क्रॉसओवर नजर आ रहा है, बिल्कुल अध्ययन के राडार पर इसको रख सकते हैं। और एनवायरो इंफ्रा की अगर मैं बात करूं तो यहां पर तो केवल दो ही कैंडल है, इसलिए इसको मैं ब्रेक डाउन कर दूंगा 75 मिनट के टाइम फ्रेम पर। और यहां पर भी वो जो स्क्वीजिंग की मैं बात कर रहा हूं, स्क्वीजिंग स्विंग कप की बात कर रहा हूं, तो वो भी यहां पर मुझे परिलक्षित होता हुआ, यहां पर मुझे दृष्टिगोचर होता हुआ नजर आता है। आगे बढ़ते हैं, ईएमएस की बात करेंगे। कमोबेश ईएमएस में भी वो स्विंग कप नजर आ रहा है, और अगर मैं इसको कप एंड हैंडल के फॉर्मेशन के बाद अभी एक ब्रेकआउट की तरफ जाता हुआ स्टॉक कह दूं, या अगर यहां पर कोई वीसीपी के फॉर्मेशन का इशारा कर दूं तो वो भी गलत टिप्पणी नहीं होगी। तो ईएमएस टेक्निकल पर इसको आप वॉचलिस्ट पर रखिए, जब अपॉर्चुनिटी देगा आप अपना स्वविवेक से निर्णय करते हुए अपनी रिस्क प्रोफाइल, अपनी रिस्क एपेटाइट को समझते हुए कोई डिसीजन मेकिंग कर सकेंगे। और चौथी कंपनी वाटेक वबाक, इस सूची की सबसे बड़ी कंपनी, यहां पर भी स्विंग कप नजर आ रहा है और यह कंपनी भी एक ब्रेकआउट जोन में थोड़ा नजर आती है। तो चारों कंपनी अध्ययन के दृष्टिकोण से वॉच लिस्ट में रखने योग्य है। एक और कंपनी ऐसी सेटअप पर है फेलिक्स इंडस्ट्रीज। इस कंपनी पर चूंकि मेरा अध्ययन नहीं, इसलिए इस पर कोई टिप्पणी मैं नहीं कर सकता हूं, लेकिन वाटर ट्रीटमेंट के सेगमेंट में जो सेक्टर का वॉच लिस्ट मैंने बनाया है, इसमें इस सेटअप में इस स्टॉक को भी मैंने जगह दी है। तो होप ये छोटा सा वीडियो था, लेकिन आपको ये अध्ययन में मदद करेगा। बाकी हमारे साथ अगर मिलकर मार्केट को सीखना समझना चाहते हैं तो आपका स्वागत है। वन ईयर की membership से कनेक्ट कर सकते हैं। यकीन मानिए आप रिग्रेट नहीं करेंगे। जो लाइन में बार बार दोहराता हूं कि यकीन मानिए आप रिग्रेट नहीं करेंगे, इस समय अक्षरशः वहां पर सत्य और जो प्रयास आपके लिए करता हूं उसे अगर आप सीखेंगे, समझेंगे तो आप भी ये बोलेंगे कि ये लाइन किसी भी मायनों में गलत नहीं कही गई है। तो वन ईयर की membership से अगर जुड़ना चाहते हैं, स्वागत है। फ्री टेलीग्राम चैनल की लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है। रखिए अपना और अपने पोर्टफोलियो का ख्याल। जाते जाते पुनः आपसे आग्रह, चेतावनी, अनुनय विनय, अनुरोध और यही प्रार्थना कि इस वीडियो में जिन भी स्टॉक के विषय में बात करी है, ये एक कॉन्सेप्ट के आधार पर, चूंकि एक सेक्टर पर जिस प्रकार से वॉल्यूम आ रहा है उसको समझाने के लिए दिया गया उदाहरण मात्र था और उस उदाहरण को देखकर आपने चार कंपनियों को किस प्रकार से हम स्टेबिलिटी या Adventure की रूपरेखा में कसते हैं, समझते हैं, अध्ययन करते हैं, बस यही पॉइंटर्स आप ग्रहण करेंगे और उसके बाद जाकर अपना अध्ययन प्रारंभ करेंगे और उसके बाद सेबी ने जिन लोगों को अधिकृत किया उनसे रायशुमारी करने के बाद ही निवेश संबंधी कोई निर्णय लेंगे। मैं सेबी अधिकृत रिसर्च एनालिस्ट या इन्वेस्टमेंट एडवाइजर व्यक्ति नहीं हूं, इसलिए इस वीडियो को देखकर निवेश संबंधी किसी भी प्रकार का कोई निर्णय ना लें। चलिए अगले वीडियो में आपसे बहुत जल्द मुलाकात कर रहे हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।